What's up guys, I hope you are doing well. I am Veer, welcome to Study Lover family. तो कैसे हो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ शानदार तरीके से आप लोग अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे हो, अपनी सेहत, फैमिली और पढ़ाई का ध्यान काफी अच्छे से रख रहे हो। आज का लेक्चर काफी इंटरेस्टिंग और शानदार रहने वाला है। स्टार्ट करेंगे एक इंपॉर्टेंट डे के साथ में, इसके बाद में आप लोग के सामने क्विज होगा और फिर आगे न्यूज हम लोग डिस्कस करेंगे। वीडियो के एंड में भी फिर एक क्विज होगा, उस क्विज का आंसर आप लोग तभी दे पाएंगे अगर ये वीडियो आप लोग टकटकी लगाकर देखेंगे, यानी कि अच्छे से देखेंगे, तभी आप लोग अच्छे से कंफर्टेबल वीडियो के एंड में हो पाएंगे। तो आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं, पर लेकिन कई सारे बच्चे जो हैं वो छठ पूजा में बिजी हैं अभी। कई सारे बोले थे sir back to the pavilion अभी नहीं हुए, छठ पूजा एंजॉय कर रहे हैं, तो अच्छे से एंजॉय कीजिए अपना फेस्टिवल को, पर लेकिन थोड़ा सा टाइम निकाल कर अपना पढ़ाई भी आप लोग करते रहिए, वो आप लोगों के लिए काफी फायदेमंद रहेगा, वरना काफी बर्डन हो जाएगा जब आप लोग वापस आते हैं तो फिर आप लोगों को लगता है कि यार बहुत कुछ हो गया, बहुत कुछ बच गया। तो इसीलिए बोलता हूँ कि अपना शेड्यूल इस तरीके से बनाइए ताकि आप लोगों के डे बाय डे के काम भी चलते रहे, यानी कि साधु सन्यासी नहीं बनना है, ठीक है, और उसी के साथ में पढ़ाई भी होती रहे। तो इसी को कहते हैं मैनेजमेंट, और मैनेजमेंट अपनी लाइफ का करना है अकॉर्डिंग टू टाइम। तो यही बस आप लोगों को करना है, क्योंकि टाइम को कोई मैनेज नहीं कर पाता है। 24 आवर होते हैं और वही रहते हैं सबके लिए। आप लोग कैसे मैनेज कर पाओगे अपने आपको टाइम के हिसाब से, वो है एक बेस्ट तरीका। तो अपने आप को मैनेज करना सीखिए, पूरी लाइफ काम आने वाला है। तो आइए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं यहाँ पर, और फेस्टिवल के साथ में अच्छे से एंजॉय करते रहिए सारी चीजें। बात की जा रही है यहाँ पर end impunity for crime against journalist. तो यहाँ पर एक तरीके से जो जर्नलिस्ट होते हैं हमारे, उनको आप लोगों ने देखा होगा कई बार उनको एक तरीके से fourth pillar of the society बोला जाता है हमारी कंट्री में, क्या ऑल ओवर वर्ल्ड में। एक साइड में हो गई जुडिशरी, एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेटिव। इसके बाद में जो यहाँ पर फोर्थ पिलर बोला जाता है वो बोला जाता है यहाँ पर ये मीडिया, यानी कि जर्नलिस्ट। तो अगर जर्नलिस्ट के खिलाफ कोई क्रिमिनल एक्टिविटी हो रही है तो सीधा सीधा मतलब क्या है, हमारे पास तक जो इन्फॉर्मेशन है वो सही तरीके से नहीं पहुंचेगी। तो जर्नलिस्ट को इसीलिए पिलर बोला जाता है क्योंकि उसी के बेस पर हम लोग अवेयर हो पाते हैं, उसी के बेस पर हम लोग जान पाते हैं आज के डेट में क्या सही हो रहा है सोसाइटी में और क्या गलत हो रहा है। तो इसी के लिए यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के द्वारा 2 नवंबर को प्रोक्लेम किया गया कि हाँ, हम लोगों को ये international day to end the impunity for crime against journalist ये डे सेलिब्रेट करना है, जिसके चलते यहाँ पर एक तरीके से जो मेंबर है स्टेट वो इंप्लीमेंट करेंगे ऐसे मेजर्स ताकि एक अच्छी कल्चर बनाई जा सके ऑल ओवर वर्ल्ड में, और यहाँ पर जो जर्नलिस्ट है वो एक अच्छे तरीके से अपना काम कर सके। अगर आप लोग सोचिए मॉर्निंग में अगर आप लोगों को सारी इंफॉर्मेशन नहीं मिलेगी ढंग से क्या दुनियादारी में चल रहा है, आप लोग को पता ही नहीं चलेगा, तो एक तरीके से ऐसा लगेगा कि दुनिया से कटे कटे से हो गए हम लोग। तो इसलिए दुनिया से जुड़े हुए तभी रह पाएंगे हम लोग अगर ये सारी चीजें हम लोग जर्नलिज्म जो है वो ढंग से काम करते रहे। अब कई सारे बोलेंगे सोशल मीडिया पर अच्छे से काम चल रहे हैं, सोशल मीडिया पर कई बार ऐसी चीजें आप लोगों को देखने को मिलेगी जो कि लाइफ से रिलेटेड ही नहीं है। अलग अलग तरीके के पकवान पकाए जाते हैं वहाँ पर, अलग अलग तरीके की इन्फॉर्मेशन रहती है जो कोई वेरीफाइड इन्फॉर्मेशन नहीं रहती है। आज के डेट में मैक्सिमम लोग खुद ही जर्नलिस्ट बन जाते हैं, तो इसलिए यहाँ पर वेरीफाइड इन्फॉर्मेशन से ही अपनी जो इन्फॉर्मेशन है उसको अपडेट किया करो ताकि आप लोग अच्छे से अपडेट रहें, वो भी एक वैलिड इन्फॉर्मेशन के साथ में। तो सबसे पहले यहाँ पर ये डे क्यों सेलिब्रेट करना स्टार्ट किया, ये चूज किया गया कॉमेमोरेशन में, यानी कि यादगार में। एसोसिएशन हुआ जब दो फ्रेंच जर्नलिस्ट का माली के अंदर में। जब माली के अंदर दो फ्रेंच जर्नलिस्ट को 2 नवंबर 2013 को मार दिया गया, उसके बाद में फिर यहाँ पर लैंडमार्क रिजोल्यूशन लाया गया कंडेम करने के लिए इसको, और ऐसे यहाँ पर सेलिब्रेट करने की बात की गई ताकि जो जर्नलिस्ट हैं या फिर मीडिया वर्कर हैं वो अपनी लाइफ को अच्छे से एंजॉय कर सके, उनको कोई प्रॉब्लम फेस न करनी पड़े। तो उसके चलते ये डे सेलिब्रेट किया जाता है। और यहाँ पर जो एक कंट्री का नाम लिया गया माली, एक बार आप लोग मैप में निहार लीजिए, फिर आप लोग लंबे समय तक याद रख पाएंगे। अपनी प्यारी कंट्री हो गई बीचों बीच में। थोड़ा सा आप लोग इधर आएंगे अफ्रीका कॉन्टिनेंट के अंदर, अफ्रीका में भी अगर वेस्ट साइड में आप लोग चलेंगे तो आप लोग यहाँ पर माली नजर आएगा। ये देख सकते हैं यहाँ पर एग्जैक्ट आप लोगों के सामने माली, बमाको इसकी कैपिटल है। तो यहाँ पर जर्नलिस्ट की डेथ हुई, उसके बाद में यहाँ पर आप लोगों के सामने इंफॉर्मेशन है and impunity for crime against journalist, जो कि 2 नवंबर को सेलिब्रेट किया जाता है। आइए अब आगे चलते हैं, आप लोगों के सामने यहाँ पर क्विज है। और हाँ, कल एक सजेशन दिया गया एक बच्चे के द्वारा काफी अच्छा कि सर जैसे आप लोग नेक्स्ट डे डिस्कस करते हो पुराने वाले डिस्कस के बारे में, पुराने वाले क्वेश्चन के जो डे के बारे में क्वेश्चन पूछ लिया करो, यानी कि आज जैसे हम लोगों ने डे डिस्कस किया तो पुराने वाला डे का क्वेश्चन पूछ लिया करो ताकि हमारा रिवीजन भी होता रहे। तो लास्ट हम लोगों ने यानी कि कल कौन सा डे सेलिब्रेट किया था उसके बारे में आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखिए ताकि लंबे समय तक आप लोग चीजों को याद रख पाए। ये आप लोगों को जरूर करना है। सबसे पहले यहाँ पर बात करते हैं क्वेश्चन के बारे में, क्विज के बारे में। इसका आंसर आप लोगों को देना है, इंपॉर्टेंट है काफी, डायरेक्ट क्वेश्चन भी बन जाते हैं डायरेक्ट एग्जाम में। Orissa disaster preparedness day and national day for disaster reduction, ये ऑब्जर्व किया जाता है 29 अक्टूबर को। ये यहाँ पर जो डिस्ट्रक्शन देखने को मिला साइक्लोन की वजह से, सुपर साइक्लोन जिसको हम लोगों ने बोला था, ये किस ईयर में आया था? तो इसी के चलते यहाँ पर जो थीम रखी जा रही है, ये थीम है इसी के चलते जो काफी इंपॉर्टेंट है, ये उड़ीसा डिजास्टर प्रिपेयर्डनेस डे के बारे में 2019 में ये थीम क्या है ये आप लोगों को बतानी है। नेक्स्ट बात की जा रही है ओलंपिक 2020 जो कि आप लोगों को देखने को मिलेंगे एक पर्टिकुलर कंट्री के अंदर, जो कि एक एशियन कंट्री है। तो कहां पर ये हो रहे हैं 2020 के गेम, ये बताना है। 24 जुलाई 2020 से लेकर 9 अगस्त 2020 तक ये चलने वाले हैं। नेक्स्ट बात की जा रही है न्यू रिसर्च पेपर साइंटिस्ट के द्वारा एक्सप्लेन किया गया बायोलॉजिकल रीजन कि आज के डेट में जो मछलियां हैं वो एक पर्टिकुलर रीजन से किसी दूसरे रीजन की ओर जा रही हैं। तो किस रीजन की ओर ये जा रही हैं? इक्वेटर की ओर जा रही हैं, पोल की ओर जा रही हैं? तो पोल भी जा रही हैं तो किस पोल की ओर जा रही हैं? नॉर्थ पोल की ओर जा रही है, साउथ पोल की ओर जा रही है। और ये क्लाइमेट चेंज के इंपैक्ट की वजह से हो रहा है, तो आप लोगों को ये बताना है। ये ऐसे रीजन है जो आप लोग यहाँ पर अपना एग्जाम अगर कुछ लिख रहे हैं एग्जाम में कोई आंसर राइटिंग जिसमें बात करें क्लाइमेट चेंज का क्या क्या इंपैक्ट पड़ सकता है, तो ये एक इंपैक्ट भी आप लोग वहां पर मेंशन कर सकते हैं। नेक्स्ट बात की जा रही है मेलबर्न, ये पूरा एक तरीका इंडेक्स है जिसको बोलते हैं Melbourne Mercer global pension index. तो इसमें इंडिया की रैंक क्या है जो रिसेंटली अभी पब्लिश किया गया है, ये आप लोगों को बताना है। नेक्स्ट बात की जा रही है प्रोवाइड करने के लिए पेंशन रिटायरमेंट बेनिफिट के लिए यहाँ पर उनको पेंशन दी जाती है, उसके बारे में यहाँ पर पूरा एनालिसिस किया जाता है। इसी के साथ में आप लोगों को यहाँ पर बताना है एक पर्टिकुलर पर्सनैलिटी का नाम जो कि एक स्विमर थे, बिजनेसमैन थे और उनके द्वारा इंडिया के फर्स्ट पर्सनैलिटी बनने का भी खिताब जीता गया, जो कि इंग्लिश चैनल को 1958 में क्रॉस किया गया था। तो कौन है ये पर्सनैलिटी आप लोगों को ये बताना है।
1 नवंबर को कौन सा डे सेलिब्रेट किया जाता है? तो मैक्सिमम तो मैं क्विज के अंदर ही आप लोगों से पूछ लूंगा, पर लेकिन इसके बाद भी अगर मैं क्विज के अंदर नहीं पूछता हूं तो आप लोगों से वैसे क्वेश्चन पूछ लूंगा, आप लोग एक बार कमेंट बॉक्स में लिख देंगे तो फिर एग्जाम में आप लोग उसको नहीं भूलेंगे। तो आइए आंसर देख लेते हैं, इसका आंसर क्या है। सबसे पहले बात की जा रही है सुपर साइक्लोन। तो सुपर साइक्लोन आया यहाँ पर 1999 में, ये याद रखिएगा, जिसने उड़ीसा के ऊपर काफी बड़ा इंपैक्ट डाला। और जो थीम यहाँ पर रखी गई है empowering community for disaster resilience, यानी कि अगर कोई डिजास्टर आता है तो कैसे उसको टैकल हम लोग कर सकते हैं, इसके लिए हम लोग अपनी कम्युनिटी को इंपावर करेंगे, कम्युनिटी को हम लोग इस तरीके से लेकर चलेंगे, बढ़ाएंगे, डेडिकेटेड होकर हम लोग उसको आगे लेकर चलेंगे। इंडिया के बारे में बात की जा रही है पार्टिसिपेट करने की ओलंपिक 2020, तो ये कंडक्ट कराया जा रहा है यहाँ पर टोक्यो के अंदर में, ठीक है। तो टोक्यो कैपिटल है जापान की, तो इसके बारे में याद रख सकते हैं। नेक्स्ट बात की जा रही है पोल की साइड से, यहाँ पर इक्वेटर की साइड से पोल की साइड को मछलियां जाती हुई नजर आ रही है क्लाइमेट चेंज के इंपैक्ट की वजह से। रीजन क्या बताया था? रीजन है यहाँ पर जब पानी गर्म होता है तो उसके अंदर ऑक्सीजन की क्वांटिटी कम रहती है, जिसकी वजह से जो मछलियां हैं वो सांस लेने में अनकंफर्टेबल फील करती हैं, तो फिर वे ठंडे पानी की ओर चलती हैं और ठंडे पानी की ओर यहाँ पर इक्वेटर की ओर बढ़ेंगी, वो सॉरी पोल की ओर बढ़ेंगी इक्वेटर से दूर। तो नॉर्थ पोल साउथ पोल जहां भी उनको सुटेबल लग रहा है उस तरफ चली जा रही है, पर इक्वेटर से दूर जाने की कोशिश कर रहे हैं। मेलबर्न मर्सर ग्लोबल इंडेक्स के बारे में बात करें तो यहाँ पर ये जो इंडेक्स है इसमें हमारी जो रैंक है वो 32 रैंक है। ये बेसिकली प्रोवाइड कराता है कि पेंशन या फिर रिटायरमेंट बेनिफिट सिटीजन को कैसे दिए जा रहे हैं लास्ट ईयर के साथ में कंपेयर करके। यानी कि कहने का मतलब ये है हमारी कंट्री में जो सिटीजन है, खासकर जो रिटायरमेंट जिनकी हो चुके हैं वो कैसा फील कर रहे हैं, उसका एक एनालिसिस ये करता है इंडेक्स। नेक्स्ट बात की जा रही है मिहिर सेन के बारे में, तो ये थे मिहिर सेन पर्सनैलिटी जो कि हमारी कंट्री के एक स्विमर थे जिनके द्वारा इंग्लिश चैनल को क्रॉस किया गया था 1958 में। ये एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है, आप लोग याद रख सकते हैं और कई सारे अवार्ड भी इनको दिए गए थे, फर्स्ट इंडियन बने थे ये इंग्लिश चैनल को पास करने वाले। एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, इंग्लिश चैनल किस किस कंट्री के बीच में है? कल मैंने आप लोगों को मैप में भी दिखाया था, तो आप लोग उस कंट्री का, दोनों कंट्री का नाम लिखिए। वर्ल्ड वेगन डे के बारे में हम लोगों ने डिस्कस किया था, जिसको बोलते हैं एक तरीके से शाकाहार। तो कई सारे बच्चों के द्वारा बताया गया कि वो शाकाहारी है या फिर मांसाहारी है, और कई सारे बच्चों के द्वारा काफी इंटरेस्टिंग एक आंसर दिया गया जो मुझे काफी अच्छा लगा। कई बार पता है क्या होता है, जब मैं चीज़ों को करते करते बोर होने लगता हूँ, थोड़ा सा काफ़ी लंबे समय तक बैठा रहता हूँ, तो मैं क्या करता हूँ, कमेंट पढ़ने स्टार्ट कर देता हूँ। मतलब कमेंट पढ़ते पढ़ते जिस तरीके से आप लोग लेक्चर को एंजॉय करते हैं उसी तरीके से मैं कमेंट को एंजॉय करता हूँ। तो आप लोग जब कमेंट लिखते हैं तो काफ़ी हंसी आती है कई बार मुझे पढ़ते पढ़ते। कई सारे बच्चों के द्वारा डिफरेंट आंसर दिए गए, कई सारे बोल रहे हैं कि सर एक दो दिन को छोड़कर बाकी दिन वेजिटेरियन है, तो ये भी सही बात है। ये थोड़ा ना कि नॉनवेज सातों के सातों दिन ही खाना है, एक आध दिन नॉनवेज खा लीजिए, क्योंकि जितना प्रोटीन नॉर्मली ये माना जाता है कि नॉनवेज में ज़्यादा प्रोटीन होता है। कई सारी ऐसी चीज़ें होती हैं नॉर्मली जो ये बोलते हैं कि वेजिटेरियन फूड से नहीं मिल पाती है, हालांकि अगर खोजोगे तो मिल जाएंगे, सारे प्रोडक्ट वेजिटेरियन में भी मिल जाएंगे, ऐसी कोई कमी नहीं है, पर फिर भी ईजिली अवेलेबिलिटी की चीज़ देखी जाती है, ठीक है। जिस तरीके से बोलते हैं कि जो इंग्लिश में तैयारी करते हैं उनके लिए जो रिसोर्सेज हैं वो ईजिली अवेलेबल हैं, पर लेकिन आज के डेट में तो हिंदी में भी काफ़ी कुछ अवेलेबल है, तो ये ईजिली अवेलेबल वाला फंडा यहाँ पर हो जाता है। तो एक दो दिन यहाँ पर जैसे ट्यूसडे और एक दिन और बताया गया था, उस दिन तो नॉनवेज, उस दिन वेजिटेरियन है, बाकी सारे दिन नॉन वेजिटेरियन है। आधे के द्वारा बोला गया सर मैं वीक में एक दिन नॉनवेज खाता हूँ, बाकी सारे दिन वेजिटेरियन हूँ। तो देखिए अपनी डिसाइड आप लोग कर सकते हैं, बेसिकली आप लोग अपनी बॉडी के हिसाब से आप लोगों की बॉडी का इंटेक क्या है उसके बेस पर अपनी डाइट आप लोग डिसाइड कर सकते हैं, ठीक है। तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, तो अपना डाइट आप लोगों को पता होना चाहिए बेसिकली।
आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं नैनो News के बारे में। नैनो News में क्या क्या इंपॉर्टेंट News है, छोटी छोटी मगर मोटी बातें, काफी इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट News है, एक एक कर नजर डालते हैं। हमारी कंट्री के prime minister Modi ji Saudi Arabia की विजिट पर गए और सऊदी अरेबिया की विजिट में जाकर एक कई सारे इंटरेस्टिंग काम किए गए, जिनमें से एक आप लोगों के सामने यहाँ पर रुपया कार्ड लॉन्च करना। रुपया कार्ड लॉन्च किया गया सऊदी अरेबिया के अंदर। तो सऊदी अरेबिया के अंदर अगर रुपया कार्ड लॉन्च होगा तो क्या क्या फायदा होगा। देखिए, हमारी कंट्री की जो कम्युनिटी है वो सऊदी अरेबिया में काफी लार्ज स्केल पर रहती है। लगभग 2.6 मिलियन जो इंडियन है वो गल्फ रीजन में यहाँ पर रहते हैं और बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि हज की यात्रा करते हैं, यहाँ पर उमराह की यात्रा करते हैं। एक तरीके से अलग अलग जो यहाँ पर यात्राएं की जाती हैं। अगर हमारी कंट्री का रुपया कार्ड यहाँ पर यूज किया जाता है तो फायदा क्या रहेगा, फायदा ये रहेगा उनको प्रॉब्लम फेस नहीं करनी पड़ेगी। तो इसी के चलते काफी इंटरेस्टिंग है, क्वेश्चन डायरेक्ट बन सकता है। MOU sign किया गया यहाँ पर काफी इंडियन जो है उनको बेनिफिट करने के लिए गल्फ रीजन के अंदर। तो आइए इसी बहाने से थोड़ा सा मैप में देख लेते हैं और आप लोगों को मक्का और मदीना की यात्रा करा के लेके आता हूं। यहाँ पर ये देखिए, ये हो गई अपनी प्यारी कंट्री। यहाँ से चलेंगे अगर आप लोग इधर थोड़ा सा आएंगे तो ये हो गया यहाँ पर सऊदी अरेबिया। सऊदी अरेबिया में काफी इंपॉर्टेंट रिलीजियस प्लेस है यहाँ पर। ये एक हो गया ऊपर आप लोग देखें थोड़ा मक्का, और ऊपर हो गया मदीना, और नीचे हो गया मक्का, ठीक है। तो यहाँ पर ये दो इंपॉर्टेंट यहाँ पर प्लेस है और यहाँ पर ये हो गया रेड सी, थोड़ा सा इधर आएंगे तो इसके अंदर बेसिकली हमारी कंट्री से विजिट करने जाते हैं। गवर्नमेंट के द्वारा एक काफी इंटरेस्टिंग स्टेप ये भी उठाया गया। पहले यहाँ पर जो महिलाएं जाती थी वो अपने किसी न किसी जो मेल पार्टनर घर में पेरेंट्स या फिर उनके साथ में जाएंगी, या फिर किसी मतलब ऐसे एक मेल पार्टनर उनके साथ में होना चाहिए। पर लेकिन अभी हमारी कंट्री में वुमेन को इंडिपेंडेंट बनाते हुए ये बोला गया है कि वो अकेले जा सकती हैं, ऐसा कोई नहीं है कि उनके साथ में कोई मेल पार्टनर ही जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आप लोग देखिए ये हो गया बेसिकली पर्टिकुलर रीजन, ठीक है। अगर यहाँ पर उमराह की बात की जाए तो आप लोग दिखा दिया हज की यात्रा के लिए जा जाता है मक्का के अंदर में, जो सऊदी अरेबिया के अंदर है। उमराह को बोलते हैं एक इस्लामिक पिलग्रिमेज टू मक्का, ठीक है। तो ये यहाँ पर सऊदी अरेबिया में बेसिकली उसके लिए यहाँ पर ये वर्ड यूज किया जाता है। तो यहाँ पर इसके बारे में याद आप लोग रख सकते हैं। जो यहाँ पर इसकी कैपिटल जो करेंसी हो गई सऊदी रियाल हो गई, और जो इसका कैपिटल ये आप लोगों ने देख लिया, ये हो गया रियाद यहाँ पर। आइए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं रुपया कार्ड के बारे में। रुपया कार्ड आज के डेट में एक डोमेस्टिक, हमारी कंट्री का वैसे डोमेस्टिक है पर लेकिन इंटरनेशनल कार्ड ये बन चुका है। ये यहाँ पर इंडियन डोमेस्टिक डेबिट और क्रेडिट कार्ड पेमेंट नेटवर्क है हमारी कंट्री का, जो कि एक्सेप्ट किया जाता है सबके द्वारा, ATM के द्वारा, POS, इसको बोलते हैं पॉइंट ऑफ सेल डिवाइस। एक बार आप लोग देख लीजिए कैसी है ये डिवाइस, कुछ ऐसी देखने की आप लोगों को मिलेगी। कई बार आप लोगों ने खरीदारी की होगी जाकर यहाँ पर मॉल वगैरह में, यहाँ पर ये जो मशीन रहती है इसमें स्वैप करते हैं कार्ड, तो उसके थ्रू आप लोगों ने खरीदारी की होगी, तो इसके बारे में बात की जा रही है। या फिर ई कॉमर्स वेबसाइट पर भी जाकर आप लोग पेमेंट कर सकते हैं। तो ये जो रुपया कार्ड है हमारी कंट्री में, यहाँ पर जो रुपया कार्ड है वो एक स्कीम है जो कि लॉन्च की गई थी National Payment Corporation of India, जिसको आप लोग NPCI भी बोलते हैं। तो NPCI के द्वारा 26 मार्च 2012 में रुपया कार्ड लॉन्च किया गया था। और यहाँ पर जो क्रेडिट है यहाँ पर इसका fully Reserve Bank of India के विजन में यहाँ पर ये डोमेस्टिक पेमेंट सिस्टम आज के डेट में हमारी कंट्री में यूज किया जा रहा है। और आज की डेट में यहाँ पर आप लोग बोल सकते हैं ये एक इंटरनेशनल कार्ड बन चुका है। अभी आगे बताऊंगा कैसे इसका इंटरनेशनल एक्सेप्टेंस अलाउ कर दिया गया है, क्योंकि आज के डेट में टाई अप है यहाँ पर इंटरनेशनल प्लेयर, जैसे कि आप लोग समझ सकते हैं यहाँ पर जैसे डिस्कवर चाइना यूनियन पे और जापान क्रेडिट ब्यूरो, इनके साथ में इसके रिलेशन हो चुके हैं। और अभी रिसेंटली 25 मिलियन रुपए कार्ड यहाँ पर हमारी कंट्री में ये जो अभी रिसेंटली इशू किए गए हमारी कंट्री की अथॉरिटी के द्वारा। रुपये कार्ड के बारे में जाने तो सऊदी अरेबिया के जो सऊदी अरेबिया यहाँ पर ये थर्ड नेशन बन चुका है गल्फ रीजन के अंदर में। थर्ड रीजन को थर्ड कौन सा है, इससे पहले दो कौन से हैं, तो है यूनाइटेड अरब एमिरेट्स और यहाँ पर बहरीन। तो ये दो कंट्री ऐसी है जहां पर ऑलरेडी रुपया कार्ड यूज किया जा रहा है। और इसी के साथ में भूटान और सिंगापुर में भी रुपया कार्ड अभी यहाँ पर लॉन्च किया गया। तो रुपया कार्ड काफी इंपॉर्टेंट बनता जा रहा है खासकर इंटरनेशनल लेवल पर भी। तो आप लोगों से क्वेश्चन पूछे कि किसके द्वारा लॉन्च किया गया, कब लॉन्च किया गया, कौन कौन सी कंट्री में लॉन्च किया गया, कहां कहां पर यूज किया जाता है, तो ये सारे पॉइंट आप लोग यहां पर याद इसके बारे में रख सकते हैं। ओके, आगे बढ़ता हूं। नेक्स्ट बात की जा रही है हेल्थ के बारे में। तो हमारी कंट्री में union minister for health and the family welfare कौन है यहाँ पर, union minister health and family welfare. तो आप लोग यहाँ पर इसके बारे में चलिए कमेंट कीजिएगा, ठीक है ना, बताइएगा कि कौन है यहाँ पर ये पर्सनैलिटी। तो उनके द्वारा रिसेंटली अभी 14th national health profile ये स्टार्ट की गई है, यानी कि एक तरीके से रिलीज की गई है। तो ये जो सबसे पहले यहाँ पर रिलीज की गई थी वो कब रिलीज की गई थी, तो 2005 में रिलीज की गई थी और हर साल यहाँ पर रिलीज की जाती है, ठीक है। तो इस तरीके से अगर 2005 से और 2019 में खड़े हैं तो 14वें नंबर की यानी कि 14th number की है। ये जो है बेसिकली डेटा इंपॉर्टेंस यहाँ पर दिखाता है कि क्या क्या इश्यूज हैं पॉपुलेशन के साथ में और कैसे उसको अंडरस्टैंड कर पाते हैं और क्या क्या वीकनेस है और क्या क्या टारगेट रखकर हम लोग उसको अचीव कर सकते हैं। ये बिल्कुल ऐसी है जैसे आज की आप लोगों की टेस्ट की वीडियो थी जो लगभग यहाँ पर 2 घंटे से ऊपर की होगी, सोचा था कि 2 घंटे में खत्म होगी पर लेकिन काफी बड़ी वो वीडियो होगी। तो कई सारे बच्चे बोल रहे थे कि सर काफी प्रॉब्लम हो गई, कईयों के जो है मोबाइल डाउन हो गए बीच में ही और कईयों को मतलब काफी सारे फनी जो कमेंट आ रहे थे मैं पढ़ रहा था आप लोगों के, तो काफी इंटरेस्टिंग लगे मुझे। पर लेकिन फर्स्ट वो ऐसी वीडियो थी जो इतनी लंबी वीडियो हो गई, लगभग वो 2.75 घंटे की हो गई। पर लेकिन कई सारे बच्चों ने बोला कि काफी मजा आया, तो आप लोग उसके बारे में बताइएगा अपना एक्सपीरियंस कैसा रहा, वो कंटिन्यू रखनी है या नहीं रखनी है। तो यहाँ पर ये इसके बारे में हेल्थ के बारे में बात की जा रही है, तो इसके बारे में आप लोग आइडिया रखते हैं क्योंकि वहां से आप लोग सीख पाएंगे क्या सही है क्या गलत है, उसके बाद में आप लोग अपनी सही डायरेक्शन ले सकते हैं। नेक्स्ट जो यहाँ पर बात की जा रही है ये भी काफी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, इसके बारे में थोड़ा सा आप लोग देख लीजिए। हमारी कंट्री में और एज कंपेयर टू दूसरी कंट्री में कितना पैसा खर्च किया जाता है अगर हेल्थ सिस्टम की हम लोग बात करते हैं तो डोमेस्टिक जनरल हेल्थ एक्सपेंडिचर क्या है हमारी कंट्री में और बाहर की कंट्री में। यूएसए में यहाँ पर पर कैपिटा के हिसाब से 8,000 के करीब यहाँ पर डॉलर खर्च किए जाते हैं। नॉर्वे में यहाँ पर 6,000, स्विट्जरलैंड में 6, लग्जमबर्ग में 5, स्वीडन में 4, डेनमार्क में 4 और इंडिया में ओनली 16 डॉलर की बात की जा रही है, ठीक है। अगर आप लोग इसको रुपी में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो 70 से मल्टीप्लाई और कर सकते हैं। तो इससे आप लोग अंडरस्टैंड कर पाएंगे कि हमारी कंट्री की जो पॉपुलेशन है वो वर्ल्ड में सेकंड, और बोला जा रहा है यहाँ पर यूएन के द्वारा भी रिसेंटली बोला गया है कि 2028 के लगभग तक हम लोग रिप्लेस कर देंगे चाइना को। तो इतनी ह्यूज पॉपुलेशन में कितना ज्यादा खर्च किया जा सकता है तो आप लोग अंडरस्टैंड कर सकते हैं। तो ये WHO का डेटा है। बाकी अगर बात करें नेशनल हेल्थ प्रोफाइल के बारे में तो जो इंडिकेटर है socio economic development, sanitation, housing, drinking water मिल रहा है नहीं मिल रहा है, पॉपुलेशन का डेमोग्राफिक इंडिकेटर क्या है, एक तरीके से हेल्थ जो होते हैं यहाँ पर वो तभी आप लोग काउंट कर पाएंगे कम्युनिकेबल नॉन कम्युनिकेबल डिजीज के बारे में भी जब आप लोगों को पता हो। क्या होता है बेसिकली कम्युनिकेबल डिजीज वो होती है, मान लीजिए मुझको नजला जुकाम है, आप लोग मुझसे बातें कर रहे हैं तो आप लोगों को लग जाएगा, वायरल टाइप में चीजें जो होती हैं। नॉन कम्युनिकेबल मान लीजिए मुझे कैंसर है, वो आप लोगों को नहीं होगा क्योंकि वो एक इंटरनल बीमारी है, वो ऐसे नहीं हो पाएगा, या फिर कोई दूसरी ऐसी बीमारी है, ठीक है, हार्ट अटैक जैसे हो गया, जैसे कोई और दूसरा कैंसर टाइप में जो बीमारी होगी, ये सारी नॉन कम्युनिकेबल डिजीज होती है। तो इनके बारे में आप लोग आइडिया रख सकते हैं। हालांकि आज के डेट में हमारी कंट्री में नॉन कम्युनिकेबल जो डिजीज का बर्डन है वो बढ़ता जा रहा है, ये भी एक कंसर्न का इशू माना जाता है। नेक्स्ट यहाँ पर बात की जा रही है एक इंपॉर्टेंट न्यूज के बारे में जिसको बोलते हैं सीड अवार्ड। तो सीड अवार्ड यहाँ पर ये बेसिकली यहाँ पर अचीव करने के लिए सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के द्वारा यहाँ पर ये सीड अवार्ड दिया जाता है इस पर्टिकुलर फील्ड में यूएन के द्वारा। यानी कि जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है टोटल मिलाकर 17 सस्टेनेबल डेवलपमेंट है जो कि रिप्लेस कर कर पिक्चर में आए मिलेनियम डेवलपमेंट गोल। 2015 तक मिलेनियम डेवलपमेंट गोल चले, उसके बाद में सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल आ गए जो कि 2030 तक चलने वाले हैं। टोटल मिलाकर 17 सस्टेनेबल डेवलपमेंट है जो कि अलग अलग फील्ड में काम करते हैं। कैसे हम लोग पूरी कंट्री को नहीं पूरे वर्ल्ड को सस्टेन बना सकते हैं, जैसे गरीबी मिटानी है, भुखमरी मिटानी है, हेल्थ अच्छी रखनी है, एजुकेशन प्रोवाइड करानी है, जेंडर डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए, हेल्थ और सैनिटेशन के बारे में बात करते हैं, क्लाइमेट के बारे में, वाटर के ऊपर लाइफ, वाटर के अंडर लाइफ, जमीन के ऊपर लाइफ, इंडस्ट्री के बारे में, reduce inequality, decent work, affordable energy, ये सब चीजें आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो इसी के बारे में यहाँ पर बात की जाती है। तो इसी के बारे में यहाँ पर आप लोगों के सामने न्यूज भी है। तो न्यूज में क्या बोला जा रहा है वो देख लेते हैं। तो जो अवार्ड है इसके बारे में बात की है 2019 सीड अवार्ड, तो ये इंक्लूड करता है seed low carbon, seed South Africa climate adaptation, seed Africa award, seed यह है जेंडर इक्वलिटी अवार्ड। तो ये सारे सस्टेनेबल डेवलपमेंट के फील्ड में जो भी अवार्ड जाते हैं उसके बारे में बात की जा रही है। 14th finalist जो यहाँ पर चूज किए गए एशिया और अफ्रीका से अलग अलग कंट्री में यहाँ पर अवार्ड देने की बात की गई, जिसके द्वारा सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल को अचीव किया गया है। सीड जो अवार्ड है यहाँ पर यूनाइटेड नेशन के 14th Indian startup among 14th winner में यहाँ पर 4 इंडियन स्टार्टअप भी हैं, ठीक है। तो 4 इंडियन स्टार्टअप हैं जो 14th यहाँ पर चूज किए गए उनमें, तो ये एक अच्छी बात आप लोग बोल सकते हैं। नेक्स्ट ये जो अवार्ड है किसके द्वारा फाउंड किया गया इसके बारे में आप लोग याद रख सकते हैं। जो सीड है यहाँ पर फाउंड किया गया यूएनईपी के द्वारा, यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम, और इसी के द्वारा UNDP United Nation Development Programme के द्वारा। यहाँ पर जो नेचर को कंजर्वेशन करने की बात की जाती है, IUCN बोलते हैं, International Union for Nature Conservation, ये सारे मिलकर काम करते हैं। और यहाँ पर वर्ल्ड जो समिट हुई सस्टेनेबल डेवलपमेंट जोहान्सबर्ग, जो कि साउथ अफ्रीका के अंडर पड़ता है, तो वहां पर इसको बेसिकली पिक्चर में लाया गया। अगर बात करें IUCN के बारे में तो इंटरनेशनल यूनियन फॉर कंजर्वेशन उसको बोलते हैं, जिसका हेडक्वार्टर स्विट्जरलैंड में है और ये काफी इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है जो कि इस पर्टिकुलर फील्ड में काम करती है। यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट के बारे में अगर बात करें तो ये एक ऑर्गेनाइजेशन है, यानी कि एक तरीके से जो यहाँ पर यूनाइटेड नेशन एक ग्लोबल डेवलपमेंट वर्क का काम करती है, बेसिकली लोगों की हेल्प करने की कोशिश की जाती है, ऐसा आप लोग बोल सकते हैं। 1965 में इसका गठन किया गया था यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका के अंदर में, parent organisation United Nation Economic and Social Council इसकी। एकेमी स्टैनर यहाँ पर आज के डेट में इसके हेड है, जो न्यूयॉर्क में इसका हेडक्वार्टर है। यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम के बारे में बात करें, दोनों में कंफ्यूज आप लोगों को अपने आप को नहीं करना है। इसका हेडक्वार्टर नैरोबी यानी कि केन्या के अंदर नजर आएगा। इसके जो हेड है आज के डेट में ये है ये है इंगना एडिसन, ठीक है। तो यहाँ पर यही इनके डायरेक्टर जनरल भी है। इसी के साथ में बात की जाए यहाँ पर यूएन इन्वायरमेंटलिस्ट एक तरीके से ऑर्गेनाइजेशन है जो कि काम करती है इन्वायरमेंट के फील्ड में, ठीक है। तो इसके बारे में आप लोग आइडिया रख सकते हैं। नेक्स्ट जो न्यूज है यहाँ पर बात की जा रही है राफेल मारियानो ग्रोसी के बारे में। ये यहाँ पर अर्जेंटीना के रहने वाले हैं और नए डायरेक्टर जनरल बन गए इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी के। तो एक ये जो क्वेश्चन है इस तरीके से डायरेक्ट आप लोगों से पूछा जा सकता है कि कौन अभी recently international atomic energy agency के यहाँ पर नए डायरेक्टर जनरल बने हैं। तो नाम है इनका राफेल मारियानो ग्रोसी, ठीक है। तो इनका नाम याद रखते हैं। तो यूनाइटेड नेशन की एक वॉचडॉग बॉडी है जो कि यहाँ पर एटॉमिक एनर्जी के ऊपर ध्यान रखती है। बात की जाए युकिया अमनाओ, यहाँ पर ये पर्टिकुलर पर्सनैलिटी थे जो कि अब तक यहाँ पर इसको पोजीशन को पकड़े हुए थे। अब यहाँ पर ये इनके अंडर में पोजीशन आ जाएगी। इसके बारे में अगर थोड़ा सा आप लोग जानेंगे इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी के बारे में, तो ये एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जो कि पीसफुल काम के लिए न्यूक्लियर एनर्जी कैसे यूज कर सकते हैं उसके बारे में बात करती है, ना कि मिलिट्री पर्पज के लिए, ठीक है। इसी के साथ में वेपन कोई नहीं बनाना है। स्टेब्लिश की गई थी 1987 में, वियना ऑस्ट्रिया के अंदर इसका हेडक्वार्टर है जो कि एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, 1957 में जो बनाई गई थी। ऑस्ट्रिया में इसका हेडक्वार्टर है, तो ऑस्ट्रिया आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, आप लोगों के सामने यहाँ पर ये होगी ऑस्ट्रिया जो कि एक यूरोपियन कंट्री है, ठीक है। तो इसके बारे में आप लोग याद रख सकते हैं। और ये एक लैंडलॉक कंट्री है, चारों तरफ से लैंड से घिरी हुई है, लगभग 9 मिलियन इसकी पॉपुलेशन है। अगर बात की जाए अर्जेंटीना के बारे में, तो अर्जेंटीना आप लोग यहां पर देखते हैं, ये फोल्क आइलैंड है तो अर्जेंटीना के पास है, पर लेकिन ये यूके यानी कि ब्रिटेन के कंट्रोल में है आज की डेट में भी। बुर्नोइज एरिज यहाँ पर इसकी कैपिटल है, इसके बारे में आप लोग याद रखते हैं। अर्जेंटीना पीसो इसकी करेंसी है, ठीक है। तो इसके बारे में ये कुछ बातें हैं जो आप लोग याद रखते हैं। ये हो गया यहाँ पर चिली, बोलिविया, उरुग्वे और उरुग्वे। बाकी ये ब्राजील हो गया जहां पर अभी अमेजन फॉरेस्ट के अंदर आप लोगों ने आग देखी थी। तो इसके बारे में आइडिया रखिए, आगे चलते। नेक्स्ट काफी इंटरेस्टिंग स्टेप उठाया गया यहाँ पर दिल्ली पुलिस के द्वारा। तो दिल्ली पुलिस जो कमिश्नर है जिनका नाम है अमूल्या पटनायक, तो इनके द्वारा 15 यहाँ पर प्रखर ये वैन स्टार्ट की गई है, जो कि बेसिकली जो गलियां होती हैं, स्ट्रीट होती है, उनमें जो क्रिमिनल एक्टिविटी होती है नेशनल कैपिटल में, उनको रोका जा सके, यानी कि कैपिटल को सेव करने का काम यहाँ पर ये करने वाली है जो न्यू वैन यहाँ पर ऐड की गई है। ऑपरेशनल 15 प्रखर जो वैन है ये लॉन्च की गई है सितंबर के महीने में, और यहाँ पर इसी के साथ में टोटल नंबर अब इनके 30 हो चुके हैं। 15 तब लॉन्च की गई थी और 15 अब हो गई, तो 30 प्रखर वैन रहेंगी जो कि गली मोहल्लों में घूमेंगी, ताकि यहाँ पर कोई भी अगर उल्टी सीधी एक्टिविटी होती है तो उनको रोका जा सके और दिल्ली को एक सेफ कैपिटल बनाया जा सके। और हाँ, आप लोगों के माइंड में याद होगा ऐसा क्यों किया गया, क्योंकि अभी नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो की जो रिपोर्ट आई है उसमें भी आप लोगों ने देखा दिल्ली में काफी ज्यादा क्रिमिनल एक्टिविटी आप लोगों को देखने को मिलती है, तो किस तरीके से उसको कंट्रोल कर सकते हैं उसके ऊपर फोकस देने का ये एक तरीका आप लोग बोल सकते हैं। आगे चलते हैं, यहाँ पर 2209 पंचायत जो है हमारी कंट्री में, उनको नेचुरल फार्मिंग करने के लिए यहाँ पर एक तरीके से प्रोत्साहित किया गया है। तो प्राकृतिक खेती इसको बोला गया, प्राकृतिक खेती खुशहाल किसान योजना ये हिमाचल प्रदेश के अंदर यहाँ पर भी स्टार्ट की गई है, जो कि फोकस देकर चलेगी यहाँ पर किसके ऊपर, ये ऑर्गेनिक एंड जीरो बजट नेचुरल फार्मिंग के ऊपर। जीरो बजट नेचुरल फार्मिंग का बेसिक मतलब ये होता है कि एक तरीके से एक तो नेचुरल तरीके से खेती करनी है और बजट भी आप लोगों को जीरो लगाना है, यानी कि खर्चा नहीं करना है, नेचुरल तरीके से आप लोगों को खेती करनी है। तो अगर खर्चा यानी कि इनपुट जितनी कम होगी आउटपुट इतना ही ज्यादा आप लोगों को देखने को मिलेगा। ये फोकस दिया जाता है जीरो बजट नेचुरल फार्मिंग के ऊपर। तो यहाँ पर प्राकृतिक खेती खुशहाल किसान ये किसके अंदर स्टार्ट किया गया, तो ये हिमाचल प्रदेश के अंदर स्टार्ट किया गया है, जिसके बारे में आप लोग आइडिया रख सकते हैं। और खासकर किसानों की इनकम डबल करने में भी बहुत बड़ा रोल प्ले कर रहे हैं यहाँ पर, जो 2022 का हमारा टारगेट भी है। थोड़ा सा इसके बारे में जान लेते हैं। प्राकृतिक खेती खुशहाल, यहाँ पर ये किसान जो स्कीम है हिमाचल प्रदेश के द्वारा लॉन्च की गई है फार्मर की इनकम को इंक्रीज करने के लिए। ऑब्जेक्टिव ये है कॉस्ट कैसे रिड्यूस किया जा सकता है, इनकम को कैसे इंक्रीज किया जा सकता है, केमिकल फर्टिलाइजर जो कि यहाँ पर यूज किए जाते हैं उनको कैसे कम किया जा सकता है। इसी के साथ में 75% के करीब जो सब्सिडी यहाँ पर जो भी यूज किए जाएंगे, ड्रम्स वगैरह रिक्वायर रहेंगे जो नेचुरल खेती करने के लिए, वो प्रोवाइड कराए जाएंगे। फाइनेंशियल असिस्टेंस भी प्रोवाइड कराया जाएगा 50,000 रुपए का ओपन करने के लिए natural resource store in village, ताकि नेचुरल रिसोर्सेज को स्टोर किया जा सके। अगर बात की जाए हिमाचल प्रदेश के बारे में तो आप लोग यहाँ पर देखते हैं एक नॉर्थ इंडियन, हमारी कंट्री में नॉर्थ इंडिया में यहाँ पर ये बेसिकली स्टेट है जो कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। इसी के साथ में जो गवर्नर है यहाँ पर यह बंदारू दत्ताचार्य है, चीफ मिनिस्टर यहाँ पर जयराम ठाकुर और कैपिटल है यहाँ पर इसकी शिमला। ये यहाँ पर इसके बारे में आप लोग इंफॉर्मेशन रख सकते हैं। बाकी अगर बात करें जीरो बजट नेचुरल फार्मिंग के बारे में तो इसके बारे में एक सबसे इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी का नाम आप लोग याद रखिएगा, इनका नाम है सुभाष पालेकर। सुभाष पालेकर के द्वारा यहाँ पर ये इसके बारे में बात की गई, जो कि बात करते हैं जीरो बजट नेचुरल फार्मिंग के बारे में। तो चार स्टेप बोले गए। पहला बोला गया बीजा मित्रा, यानी कि जो बीज होने चाहिए वो ट्रीटेड बीज होने चाहिए, हमारे खुद के खेतों के बीज होने चाहिए, कोई बाहर से खरीद कर नहीं लाने हैं। जीवा मित्रा, नो फर्टिलाइजर नो पेस्टिसाइड, कुछ भी यूज नहीं कर रहे हैं। मल्चिंग, जो सोइल है स्ट्रो है वो लाइव तरीके से एक तरीके से आप लोगों को देखने को मिलेगा, यानी ये कॉस्ट कम करने का तरीका है। वापसा की बात की जा रही है, सोइल में जो मॉइस्चर है वो यहाँ पर कैसे हम लोग कंटेन कर सकते हैं उसके ऊपर फोकस किया जाता है। जीरो बजट नेचुरल फार्मिंग की पूरी प्रक्रिया बोलते हैं ये कि शानदार तरीके से हम लोग किसानों की हेल्प कर सकते हैं बिना कोई ज्यादा इनपुट दिए हुए। नेक्स्ट बात की जा रही है एक इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी के बारे में जिनके नाम पर अभी कमेमोरेटिव स्टाम्प यहाँ पर एक कॉइन जारी किया गया है, यहाँ पर जिनका नाम है परमहंस योगानंद। ठीक है, तो इनका नाम आप लोग याद रखते हैं। यहाँ पर ये किसके द्वारा जारी किया गया, स्मृति यहाँ पर ये निर्मला सीतारमन जी के द्वारा यहाँ पर जारी किया गया, जो कि हमारी फाइनेंस मिनिस्टर भी है। तो 125वीं बर्थ एनिवर्सरी यहाँ पर इनकी सेलिब्रेट की जा रही है, जिसके उपलक्ष्य में यहाँ पर इसको जारी किया गया है। अगर इनके बारे में थोड़ा सा जाने तो निर्मला सीतारमन तो हमारी कंट्री में आज के डेट में ये फाइनेंस मिनिस्टर, इनके बारे में आप लोग जानती हैं। इसी के साथ में अगर बात करते हैं परमानंद योगानंद के बारे में तो ये इंडियन मोंक है, एक गुरु और एक योगी की तरीके से इनको देखा जाता है, जिनका बेसिकली क्रिया योग के थ्रू इनके द्वारा काफी कुछ सेल्फ रियलाइजेशन यहाँ पर किया गया। इनकी फर्स्ट जो टीचिंग थी वो यहाँ पर यूएसए के अंदर देखने को मिली और इनके द्वारा पब्लिश की गई बुक जिसको ऑटोबायोग्राफी ऑफ योगी 1946 में यहाँ पर ये पब्लिश की गई थी। बाद में चलकर कई बार ये रीप्रिंट हुई। आज के डेट में इसका टाइटल है the book that change the lives of millions, तो यहाँ पर ये इसका टाइटल है। इसके ऊपर डॉक्यूमेंट्री भी बनाई गई है, awake the life Awake the life of Yogananda, ये भी यहाँ पर अभी रिसेंटली रिलीज की गई है, जो कि अलग अलग रीजन में यहाँ पर पब्लिश की गई है। तो ये इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है। 125वीं जब बर्थ एनिवर्सरी यहाँ पर होती है किसी भी पर्सनैलिटी की, या फिर 100वीं होती है, या फिर जैसे महात्मा गांधी जी की 150वीं होती है, ठीक है, गुरु नानक देव जी की जो बात की जा रही है 550वीं है। तो इस तरीके से अगर कोई नंबर होते हैं तो उनके बारे में क्वेश्चन बनने के चांसेस काफी ज्यादा होते हैं, तो याद रखा कीजिए। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर बात की जा रही है national investment and infrastructure fund के बारे में, जिसको NIIF आप लोग बोलते हैं। ये यहाँ पर चेयर किया गया यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर किसके द्वारा, निर्मला सीतारमन जी के द्वारा न्यू दिल्ली में। और यहाँ पर जो कॉर्पोरेट फाइनेंस मिनिस्टर स्टेट का अफेयर जो अनुराग ठाकुर भी यहाँ पर प्रस्तुत है। NIIF ये ऑपरेशनलाइज है, स्टेब्लिश किया गया 3 ऑल्टरनेटिव ये इन्वेस्टमेंट फंड में, खासकर यहाँ पर अंडर सेबी यानी कि security exchange board of India, किस तरीके से इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं वो भी इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर, ये इसका बेसिक टारगेट है जिसको आप लोग NIIF बोलते हैं। तो ये जो फंड था बेसिकली 2015 में यहाँ पर ये फर्स्ट लॉन्च किया गया था इंफ्रास्ट्रक्चर के कार्य को करने के लिए। सुभाष जैन आज के में यहाँ पर CFO और यहाँ पर सुजय बोस CEO है, जो कि मुंबई में हेडक्वार्टर है इसका, ठीक है। टोटल एसेट जो यहाँ पर 27,000 करोड़ के करीब आप लोग यहाँ पर देखने को मिलेगी, जो कि हमारी कंट्री की सोवरन वेल्थ मानी जाती है। Security exchange board of India हमारी कंट्री में एक ऑर्गेनाइजेशन है, जो कि एक स्टैट्यूटरी ऑर्गेनाइजेशन है, जो कि सेबी एक्ट 1992 के हिसाब से 1992 में ये बनाई गई थी। हेडक्वार्टर मुंबई में, इसके बारे में आप लोग याद रख सकते हैं। अजय त्यागी आज की डेट में यहाँ पर इसके चेयरपर्सन है, ठीक है। तो ये इसके बारे में आप लोग याद रखिएगा किस तरीके से पैसा इकट्ठा किया जा सकता है इन्वेस्टमेंट फंड यहाँ पर बेसिकली इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करने के लिए, ये इसका फोकस एरिया रहता है। आइए आगे बातें करते हैं यहाँ पर साइंस और टेक्नोलॉजी के बारे में। काफी इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग न्यूज है यहाँ पर ये बात की जा रही है, ये काफी इंटरेस्टिंग, देखिए ऐसी टर्म भी आप लोगों से कई बार पूछ ली जाती है। तो यहाँ पर यह है ऑर्गेनॉइड, ठीक है, ऑर्गन से बनी है ORGANOIDS। तो ऑर्गेनॉइड्स यहाँ पर ये बोला गया है, ये बेसिकली जो साइंटिस्ट हैं उनके द्वारा कुछ ऐसी एक्टिविटी की गई है जो कि अपनी एथिकल जो लाइन है उसको क्रॉस कर दिया गया है। ये ऑर्गेनॉइड जो है एक तरीके से यहाँ पर एक ऑर्गन यहाँ पर बनाने की कोशिश की गई है, जो कि ग्रुप ऑफ सेल आप लोग बोल सकते हैं। ये नर्व सिस्टम यहाँ पर जो जनरेट किया जा रहा है इसमें फीलिंग डालने की कोशिश यहाँ पर की जा रही है, जो कि एक नेचुरल तरीका नहीं है, एक साइंटिफिक तरीका है। 3 डायमेंशनल मिनिएचर है यहाँ पर एक तरीके से जो अरेंज किया जा रहा है, फुल्ली ग्रोन ऑर्गन यहाँ पर इससे बनाया जा सकते हैं बोला जा रहा है। पर लेकिन जो स्ट्रक्चर है वो फंक्शनल मैच्योरिटी अचीव नहीं कर सकती जैसे कि ह्यूमन ऑर्गन रहते हैं। यानी कि अभी ये इस एरिया में एक काम की तरीके से आप लोग बोल सकते हैं कि काम किया जा रहा है इस पर्टिकुलर एरिया में। साइंटिस्ट को हालांकि वॉर्न किया गया कि इस तरीके से आप लोगों को नहीं करना है कि कोई मिनी ब्रेन नहीं बनाना है, इसको मिनी ब्रेन बोला जा रहा है बेसिकली, ठीक है। छोटा सा माइंड बनाने की कोशिश की जा रही है। एक तो होता है नेचुरल तरीके से जो हमारा माइंड बना हुआ है, अब यहाँ पर एक मैन्युफैक्चर्ड माइंड आप लोग इसको बोल सकते हैं। तो ये जो ऑर्गेनॉइड है यहाँ पर जो ग्रो किया गया लाइब्रेरी के अंदर, ये जो सेल होती है यहाँ पर जिसको induce pluripotent cell stem cell के नाम से आप लोग जानते हैं, iPSC के नाम से भी हम लोग इसको जानते हैं। ये यहाँ पर एक ऐसा फंक्शन है जिसके बेस पर हम लोग पूरा ऑर्गन तैयार कर सकते हैं, किसी पर्टिकुलर प्राणी को तैयार किया जा सकता है इनके बेस पर। कई बार आप लोगों ने मूवी देखी ना, क्लोन बना दिए जाते हैं, तो वो इन्हीं की हेल्प से क्लोन यहाँ पर बनाए जाते हैं। तो इसी के बारे में यहाँ पर एनालिसिस किया जा रहा है। प्रेजेंट स्टेटस क्या है, देखिए हम लोग कई सारी चीजें बना चुके हैं इससे, ऑर्गेनॉइड की हेल्प से ब्रेन वगैरह हो गया, small intestine, kidney, heart, stomach, liver, eyes, ये यहाँ पर पेनक्रियाज, तो बहुत सारी ऐसी चीजें हम लोग बना चुके हैं।
पर लेकिन डिपेंड यहाँ पर यह करता है किस तरीके से आप लोग उनको यूज करें। अगर किसी को कोई बीमारी हो जाती है, कोई ऑर्गन बनाना है तो ऑर्गन डोनेट अगर कोई नहीं कर पा रहा है तो वहां पर हम लोग इसको यूज कर सकते हैं और एक तरीके से सेफ और इफिशिएंटली अगर ड्रग यहाँ पर हम लोग इसके ऊपर चेक कर सकते हैं। अगेंस्ट आर्ग्यूमेंट क्या है, देखिए एक तो नेचर के खिलाफ है, सीधे सीधा बात तो आप लोग ये देख सकते हैं। यहाँ पर इसकी चीजें जो रहेंगी वो लिमिटेड रहेंगी। हमारा जो ब्रेन है वो एक अलग तरीका है, पर लेकिन यहाँ पर जो फंक्शन रहेंगे वो लिमिटेड रहेंगे, ये कम्युनिकेट प्रॉपर वे में नहीं कर पाएंगे। सारी जो चीजें रहेंगी यहाँ पर एक तरीके से ये नेचुरल नहीं रहेगा, सब कृत्रिम तरीके से यहाँ पर चीजें स्टेब्लिश की जाएंगी। तो आगे आने वाले टाइम में और ज्यादा प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है। आप लोगों ने रिसेंटली अभी सुना होगा कृत्रिम बेबी बनाने की बात की जा रही है, यानी कि मैन्युफैक्चर्ड बच्चे बनाने की बात की गई। तो अगर बच्चे मैन्युफैक्चर किए जाएंगे कि हाँ ऐसा कलर होना चाहिए, ऐसी आंख होनी चाहिए, ऐसी आवाज होनी चाहिए, तो देखिए फिर नेचर क्या रह जाएगी फिर यहाँ पर, तो फिर एक तरीके से ये काफी खतरनाक लेवल की सिचुएशन यहाँ पर हो जाती है। नेक्स्ट बात करते हैं एक अवार्ड के बारे में, काफी इंपॉर्टेंट है, नेशनल पंचायत अवार्ड के बारे में बात की जा रही है। तो नेशनल पंचायत राज, पंचायती राज सिस्टम हमारी कंट्री में 73rd constitution amendment आया था जो 1992 में, इसके बाद में पंचायती राज सिस्टम स्टेब्लिश किया गया। तो ये क्या कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है? जी हाँ, एक संवैधानिक बॉडी है। क्या स्टार्टिंग से संविधान में थी? बिल्कुल नहीं, बाद में 1992 में इसको स्टेब्लिश किया गया। कौन सा कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट किया गया? तो 73rd constitution amendment यहाँ पर इसके अंदर किया गया, तब ये पिक्चर में आई। तो ये पंचायती राज यहाँ पर अभी अवार्ड की बात की जा रही है, नेशनल पंचायत अवार्ड 2019, तो 240 पंचायत के लिए यहाँ पर इसको कंफर्म किया गया है। स्पेशल प्लानिंग यहाँ पर की जा रही है, ग्राम जो यहाँ पर बेसिकली बोला जा रहा है इसको मंचत्रा, ठीक है ना। तो ये एक तरीके से है क्या, ये एक तरीके की एक तरीका मैप आप लोग बोल सकते हैं, इसको मानचित्र बोला गया यहाँ पर। ये बेसिकली यहाँ पर बताया गया इसके बारे में कि हाँ किस पर्टिकुलर एरिया में क्या क्या डेवलपमेंट, क्या क्या चीजें चल रही हैं। तो इसके चलते कई सारे अवार्ड हैं। दीनदयाल उपाध्याय पंचायत, ये यहाँ पर ये पंचायत सशक्तिकरण पुरस्कार बोला गया जिसको, ये पंचायत कैसे परफॉर्म कर रही है और इंटरमीडिएट लेवल पर, ग्राउंड लेवल पर उसको यहाँ पर देखा जाएगा। गुड वर्क जो भी उनके द्वारा किया गया यहाँ पर डिलीवर करने के लिए, सर्विस पब्लिक हेल्थ के लिए, सैनिटेशन के लिए, डिजास्टर मैनेजमेंट के लिए, इनोवेशन इन गवर्नेंस के अंदर, तो उनको ये अवार्ड दिया जाता है। बाकी और भी कई सारे अवार्ड है यहाँ पर। नानाजी देशमुख राष्ट्रीय गौरव ग्राम सभा पुरस्कार बोला गया है, जो कि यहाँ पर बेसिकली आउटस्टैंडिंग कंट्रीब्यूशन है सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए। नेक्स्ट यहाँ पर ग्राम पंचायत डेवलपमेंट ये प्लान बोला गया है। ये ग्राम पंचायत डेवलपमेंट बेसिकली क्या डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट किए गए हैं अकॉर्डिंग टू स्पेसिफिक गाइडलाइन, क्योंकि हर एक ग्राम पंचायत एक डिफरेंट तरीके की है, हर एक local area. Children friendly gram panchayat के अवार्ड के बारे में बात की जा रही है। बेस्ट परफॉर्मिंग क्या है यहाँ पर, खासकर विलेज काउंसिल के बारे में अगर बात की जाए अडेप्ट करने के लिए चिल्ड्रन फ्रेंडली पैरामीटर। ई पंचायत पुरस्कार यानी कि कितना लार्ज स्केल पर यहाँ पर ई यानी कि इंटरनेट के थ्रू यहाँ पर चीजों को किया जा रहा है पंचायत के अंदर भी, तो रूरल एरिया में भी कैसे है इसके ऊपर फोकस देकर चल रहे हैं, तो उसके बारे में फोकस किया जाता है। नेक्स्ट बात की जा रही है यहाँ पर एक नेशनल पार्क के बारे में। ये है यहाँ पर valley of flower national park. Valley of flower national park यहाँ पर उत्तराखंड के अंदर लोकेटेड है यहाँ पर, जो कि यहाँ पर काफी इंपॉर्टेंट एक एरिया है, क्योंकि नंदा देवी नेशनल पार्क जो एक तरीके से नेशनल पार्क रिजर्व है, जो कि UNESCO world heritage biosphere reserve का पार्ट है। ये इंस्क्राइब किया गया वर्ल्ड हेरिटेज साइट लिस्ट में 1988 में। एक्सटेंशन यहाँ पर 2015 में अंडर कैटेगरी यहाँ पर 7 और यहाँ पर 10 की कैटेगरी के अंदर इसको रखा गया है। तो यहाँ पर कोई पूछे कि हमारी कंट्री में ये basically valley of flower national park UNESCO world heritage site का पार्ट है कि है नहीं है? जी हाँ बिल्कुल है। तो इसके बारे में आप लोग आइडिया रख सकते हैं।
आइए बात करते हैं आज के क्विज के बारे में। ड्यूरिंग किस किस पर्सनैलिटी के द्वारा विजिट की गई सऊदी अरेबिया की रिसेंटली अभी, जहां पर रुपया कार्ड लॉन्च किया गया है, तो कौन था यहां पर वाइस प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट या प्राइम मिनिस्टर या फिर कोई और पर्सनैलिटी था जो विजिट किया और जिसके द्वारा इसको लॉन्च किया गया। नेक्स्ट बात की जा रही है यूनियन मिनिस्टर, कौन सी मिनिस्ट्री है जो कि 14 नेशनल हेल्थ सर्वे प्रोफाइल यहाँ पर अभी नेशनल हेल्थ प्रोफाइल जिसके द्वारा अभी यहाँ पर रिलीज किया गया। नेक्स्ट आप लोगों को बताना है कि यहाँ पर जो अर्जेंटीना की पर्सनैलिटी कौन सी है जिनको director general of international atomic energy agency यहाँ पर अभी नियुक्त किया गया है, जो कि यूएन की एक वॉच डॉग है, ठीक है। रुपया कार्ड के बारे में बात की जा रही है तो सऊदी अरेबिया में अभी रिसेंटली लॉन्च किया गया है। आप लोगों को बताना है यहाँ पर कि सऊदी अरेबिया के साथ में और किस किस एरिया में इसको लॉन्च किया गया है। पहले तो आप लोगों को ये बताना है एक तो, और सऊदी अरेबिया यहाँ पर गल्फ रीजन में कौन से नंबर की कंट्री है ये भी आप लोग बता सकते हैं, ठीक है। तो यूएई हो गया, और कौन सी कंट्री है ये आप लोग बता सकते हैं बेसिकली। इसी के साथ में अगर बात की जाए सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल को अचीव करने के लिए एक अवार्ड के बारे में बात की हम लोगों ने, तो ये आप लोगों को बताना है कि इसका नाम क्या रखा गया है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर दिल्ली पुलिस कमिश्नर के द्वारा 15th ये किस तरीके का नाम इसको दिया गया वेन का, जो कि यहाँ पर दिल्ली में ये आज की डेट में किस तरीके से सुरक्षित रखा जा सकता है दिल्ली को, उसके ऊपर फोकस करेगी। अराउंड 2209 पंचायत जो हैं वो अभी रिसेंटली नेचुरल फार्मिंग के अंदर लागे। प्राकृतिक जो खेती है, खुशहाल किसान योजना के बारे में बात की तो कौन से राज्य की स्कीम है। तो ये था टोटल आज का डिस्कशन। I hope कि आप लोगों ने एंजॉय किया होगा। अगर लेक्चर पसंद आता है तो लाइक जरूर किया कीजिए, पसंद नहीं आता तो डिसलाइक करने का भी पूरा हक है। मिलूंगा नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक लाइफ को एंजॉय करते रहिए इसी तरीके से, और जब भी टाइम मिलता है किसी को पढ़ा दीजिए और चीजों को शेयर कीजिए ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों तक ये चीजें पहुंचाई जा सके, ठीक है। जिस लोग को आप ये चीजें शेयर करेंगे वो आप लोगों को thanks जरूर बोलेगा लेक्चर देखने के बाद में, क्योंकि उसको जरूर कोई ना कोई फायदा इससे जरूर होगा। लेक्चर की पीडीएफ और इसी के साथ में अगर नोटिफिकेशन नहीं मिलता है तो टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम बिल्कुल वैसे ही ज्वाइन कर सकते हैं जैसे आप लोग व्हाट्सएप यहाँ पर ज्वाइन करते हैं। ये है आज का टोटल डिस्कशन। I hope कि आप लोगों ने एंजॉय किया होगा। तो मिलता हूं नेक्स्ट लेक्चर में। बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करा। तब तक के लिए जय हिंद।